नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका क्लास 24 का अंटरफेर्स पर जहाँ पर अब भारत सरकार एक ऐसी ब्राट का सर्विस को लॉंच करने जारी है जिसका अस्तमाल अभी तक दुनिया के किसी भी देश में नहीं किया गया है As a experiment कई देशों ने इसका अस्तमाल किया है लेकिन भारत दुनिया का वो पहला देश होगा जो इसे कमर्शियल लेवल पर लॉंच करने जा रहा है और अब तक आपने इस खबर को भी सुन लिया होगा कि भारत अब D2M का कॉंसर्प्ट को लॉंच करने जा रहा है आईए details में समझते हैं कि भारत सरकार की ये service किस तरीके से काम करेगी और किस तरीके से भारत की मदद की जा सकती है वैसे देखा जाए तो ये technology नई नई है पहले सही इसका अस्तमाल किया जा रहा है यदि आपने नाम सुना हो तो भारत में D2H का concept चलता है D2H यानी की direct to home पहले signals हमारी चतों पर लगे हुए dashboard पहुंचते हैं और उससे लगे हुए setup box सका आता है और उससे connect होता है setup box उसके जरिये हम अपने TV पर उन सभी channels का access पा पाते हैं जिनको government allow करती है लेकिन इस पूरा process में internet का इस्तमाल नहीं किया जाता बट problem यही कि भारत के अंदर 20-22 करोड़ लोग ही TVs का इस्तमाल करते हैं लेकिन आज के समय में जब स्मार्टफोंस इस ज़्यादा सस्ते हो चुके हैं तो करीब 80 करोड़ लोग स्मार्टफोंस का इस्तमाल करते हैं तो government यह जी समझ चुकी ही कि अगर किसी भी information को जादा लोगों तक पहुचाना है वो भी बिना किसी charges के तो इस तरह की technology यानि D2M यानि direct to mobile technology को introduce कराना होगा और इसे नाम दिया गया है next generation broadcast फिलाल इस टेक्नोलोजी को launch करने और इसके पर काम करने के लिए department of telecommunication ministry of information and broadcasting इसके लावा आए ट कानपूर और कई telecom operators भी शामिल होंगे एक बड़ी इस तरह की कोई service launch हो जाएगी तो सभी चीजों का access हमें free मिल जाएगा वह भी बिना internet के तो इन कंपनियों को इस चीज का नुकसान उठाना पड़ सकता है अब वैसे तो हमें दिखाई जाना वाले ads को skip नहीं किया रहा था यहाँ पर एक simple सी चीज है कि अगर आपको कोई चीज फ्री दी जा रही है तो उसके बदले कहीं न कहीं से payment जरूर ली जाएगी लेकिन भारत के अंदर डी टुम टेक्नोलोजी को लाने का जो मकसद है गौर्मेंट का वो है कि ज्यादा ज्यादा लोगों तक information पहुंचाई जासा के कोई भी emergency है वो सारी information लोगों तक control तो है लेकिन पूरी तरीके से control नहीं है आज भी YouTube और कई ऐसे social media platform है जहां पर कई ऐसी चीज़े upload होती है जो government के अगेंस होती है लेकिन अगर इस तरीकी के service आती है तो इस पर government का पूरा control रहेगा और government जो चाहेगी वो हमें दिखा सकती है यानि कि government को अब अपनी खुद इसके उपर PPP and E public private partnership के तहत काम किया जाएगा और इस D2M scheme को welfare के साथ साथ profitable भी बनाना government का target है बाकि D2M पर आप क्या सोचते है comment box में जरू बताएगा और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है तो इससे like और चैनल को subscribe जरू कीजएगा और वीडियो खतम करने के स कि यहाँ पर आपको online वाली feel नहीं आगी क्योंकि इन classes को directly offline classroom से live stream किया जाएगा इस course में आपको 400 प्लस आर का classroom program, live and recorded sessions, exam oriented weekly test, expert faculty team, doubt session और basic to advance approach के साथ में आपकी तयारी कराएगी normally इन सभी चीजों का जो prize है किसी भी institute में 20 से 25,000 रहता है class 24 पर भी इसके prize 10,000 के आसपास रहते हैं लेकिन अभी इस पर discount भी आजा रहा है करीब 50% off यानि की 4999 में आपको ये course अभी मिल जाएगा इस course में enroll होने के लिए आपको Google Play Store पर class 24 exam preparation आपको download करना है या फिर आप description में दिएगे link से भी application को download कर सकते हैं उसके बाद आपको open करके जाना है SSC section में preparation में जाकर के आप अपने इस course को buy कर सकते हैं इसके बावजूद भी अगर आपको कोई भी doubt है तो दिएगे contact number पर आप call करके sign query कर सकते हैं